कैसे हैं दोस्तों मीज़ा खैदियास से होंगे एक बाद भी मेरे चैनल शाहिदे.com पर आसाभी का वेलकम करती हूँ कौन पकोड़ी की रसी पिलाई हूँ इसके इंगरिंस में आपको बताती है यह मैंने बंकब बेसन रखा हुआ है थोड़ी सी प्यादोहरा धनिया कटा हुआ है जीरा चाट मसाला है यह थोड़ा सा और नमा को लावन से अपने टेस्क एकॉर्डिंग लिजागा यह स्वीट क को भी उसका लिंग डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इसके लाव आप लोग मुझे इस्टाग्राम पर शाहिद एक के नाम सही फॉलो कर सकते हैं चले भी शुरू करते हैं इस सब चीजे में बेसन में डाल करके और जो पकोड़े का अपना बैटर होता है जिस तरह से ऐसा बस ध्यान रखिएगा कि इसको बहुत ज़्यादा पतला ना करें नहीं तो यह जो स्वीट पॉन्स होते हैं यह फिर पटखने लगते हैं जाती इतना हो कि यह इसको अच्छे से कवर कर सके थोड़ थोड़ पाइन डाल करके इसको जैसे मैं पेस्ट पना करके इसको बैटर बैटर बनाया इसको मैंने काफी गाड़ा रखा है क्योंकि मटर या यह स्वीट पॉन्स होते हैं ऑईल में जाके पटखने लगते हैं तो यह थोड़ा सा धियान रखिए तो इसको मैं पकॉड़ियों तरह से तर लूँगी दूसरी यह है कि जब आब कभी पकॉणिया बना कर दें नहीं तो यह कच्छी रह जाते हैं अंदर से आई मैंने हाई फ्लेम पी क्या हुआ है मैं थोड़ी पकॉड़ियों डाल दूँगी इसमें तो मैं मीडियों पर कर दूँगी इसको दोना साइट से यह पकॉड़ियों अपनी बनती हैं बोल ब्रॉन ऐसे कर लूँगी यह दें कॉन पकॉड़े हमारे जो हैं बड़े क्रिस्पी तल करके तयार हो गए हैं पर इच्छे खुश्बू आ रही है इसमें इनको टिशू पर कपने निकाल देंगी बहुत टेस्टी बनते हैं बिल्कुल नहीं सी रेसिपी जरूर ठाई करें ऐसे रम्दान में आप लो तो यह देखें कॉन पकॉड़े बन करके हमारे बिल्कुल तयार है मुझे ज़रूर बताई के रेसिपी आप लोग कैसी लगी आप लोग के लाइस और कमेस के मुझे निजार रहेगा शेयर करें में रेसिपी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भीना बूलें मिलती हूं जल